Welcome friends, आचार्यम पर आपका स्वागत है। दोस्तों, यह नोटिफिकेशन जो आपके सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ, इसमें लगभग आठ तरह की वैकेंसीज पब्लिश हुई हैं और कुल पद हैं बाईस। वीडियो में आप अंत तक बने रहें, क्योंकि इसमें लगभग हर तरह की पोस्ट है जिसको आप अप्लाई कर सकते हैं। शुरू के जो पद हैं उनमें हायर एलिजिबिलिटी के साथ साथ हायर एक्सपीरियंस मांगा गया है, इसलिए आपको परेशान नहीं होना है। आपको वीडियो के अंत तक बने रहना है और केयरफुली इसको वॉच करना है। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आइए देखते हैं दोस्तों, इसमें पहली पोस्ट जो है वो लाइब्रेरियन की है, फिर चीफ इंजीनियर है, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर है, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर है, अधिकारी की पोस्ट है, अधिकारी यहाँ पे देखें फिफ्थ नंबर में, फिर अधिकारी लेखा है, जनरल ड्यूटी असिस्टेंट की पोस्ट है और जनरल ड्यूटी असिस्टेंट लेखा की पोस्ट है। इस तरह टोटल ट्वेंटी टू पोस्ट हैं। अब आइए देखते हैं इसमें एलिजिबिलिटी क्या रखी गई है। फ्रेंड्स, इसमें जो लाइब्रेरियन का पोस्ट है एक ही पद है। पुस्तकालय सूचना विज्ञान में साठ प्रतिशत अंकों के साथ मास्टर डिग्री और कम से कम तेरह वर्ष का अनुभव रिक्वेस्टिक है। फिर आते हैं सेकंड नंबर पे, चीफ इंजीनियर का पोस्ट है, एक ही पोस्ट है। इसमें जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से साठ प्रतिशत अंकों के साथ बीई बीटेक सिविल ये होना चाहिए और कम से कम बीस साल का अनुभव होना चाहिए। फिर अधिकारी सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है, यहाँ पे देखें सिंगल ही पोस्ट है। इसके लिए बीई बीटेक या एमएससी होना चाहिए न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ और इसमें अनुभव होना चाहिए। नेटवर्किंग, वेबसाइट, इंट्रानेट सर्वर प्रबंधन, नेटवर्क सॉफ्टवेयर, इसमें आपके पास अनुभव होना चाहिए। फिर है अधिकारी नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर की, इसमें भी एक ही पोस्ट है और इसमें जो शैक्षणिक योग्यता है वो बीई बीटेक एमएससी कंप्यूटर विज्ञान या सूचना प्रौद्योगिकी में होना चाहिए साठ प्रतिशत अंकों के साथ और आपके पास पंद्रह वर्षों का अनुभव होना चाहिए नेटवर्क नीतियाँ, राउटर, कोर वितरण स्विच, वाईफाई नियंत्रक इत्यादि में। फिर आइए देखते हैं अधिकारी पद, इसमें है कोड ओ जी ए का। ड्यूटी में इसमें दोस्तों जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखा गया है वो किसी भी विषय में मास्टर डिग्री न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ और कम से कम पाँच वर्ष का अनुभव होना चाहिए। फिर है फ्रेंड्स अधिकारी लेखा की पोस्ट, पद कोड ओसी है।
इसमें आप देखिए एक ही पोस्ट है और इसके लिए जो पात्रता मानदंड रखा गया है वो है फ्रेंड्स, मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक की डिग्री के साथ सीए, सीएमए और पाँच वर्ष का प्रासंगिक अनुभव। फिर आइए देखते हैं general general assistant duty assistant की पोस्ट जीडीए वन की। दोस्तों इसमें इस पीडीएफ में, इस रिक्रूटमेंट में सबसे ज़्यादा पोस्ट इसी में है और इसमें कम से कम आपके पास जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो साठ प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक होना चाहिए। अनुभव कुछ नहीं है, फ्रेशर भी आवेदन कर सकते हैं। वेतन स्तर फाइव रखा गया है। और इसी तरह जनरल ड्यूटी असिस्टेंट लेखा की पोस्ट है अकाउंट सेक्शन की, इसमें भी साठ प्रतिशत अंकों के साथ वाणिज्य में स्नातक होना चाहिए, कॉमर्स में फ्रेशर आवेदन कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया के लिए दोस्तों शॉर्ट लिस्ट उम्मीदवारों को लिखित परीक्षा और या साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किया जाएगा। रिटन टेस्ट भी हो सकता है, इंटरव्यू भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं। और ये सारी चीज़ें लिखित परीक्षा, साक्षात्कार की तिथि, समय और स्थान के बारे में शॉर्ट लिस्ट किए गए उम्मीदवारों को केवल ईमेल के माध्यम से सूचित किया जाएगा। और आपको यहाँ पे दोस्तों ऑनलाइन आवेदन करना है, जिसकी लिंक आपको इस वेबसाइट के सॉरी इस संस्थान के वेबसाइट पे मिल जाएगी, जहाँ से आपको आवेदन ऑनलाइन करना होगा। दोस्तों अब हम यहाँ पे आते हैं और देखते हैं कि आवेदन की अंतिम तिथि क्या है। दोस्तों आवेदन की अंतिम तिथि 26 अक्टूबर 2022 रखी गई है, आपको ऑनलाइन ही करना है। फिर यहाँ पे जो आवेदन शुल्क रखा गया है इसको आप देख लीजिए। लाइब्रेरियन, चीफ इंजीनियर और वेतन स्तर 10 के सभी पद के लिए आवेदन शुल्क रहेगा ग्यारह सौ अस्सी, जो कि जीएसटी सहित रहेगा। और वेतन स्तर फाइव पर पाँच सौ नब्बे रहेगा जीएसटी सहित। S T S C O B C sorry S T S C E W S और पी डब्ल्यू डी श्रेणी और महिला उम्मीदवारों से कोई भी शुल्क नहीं लिया जाएगा। नियत तिथि 26 अक्टूबर 2022 के बाद प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। अब दोस्तों हम आपको बता दें कि ये वैकेंसी आई कहाँ से है, ये वैकेंसी किस संस्थान से पब्लिश हुई है। तो दोस्तों ये भर्ती अधिसूचना संख्या फोर अब्लीक ट्वेंटी ट्वेंटी टू है, जो कि iim indore की है, भारतीय प्रबंध संस्थान इंदौर की वैकेंसी है। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट जॉब नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।